नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में अभी हम बात करने वाले हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के बारे में। संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी UNGA के अध्यक्ष के मुताबिक संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद अब प्रासंगिक नहीं रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आज की वास्तविकताओं को प्रतिबिंबित नहीं कर रहा। उन्होंने ये भी बताया कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के अपने बुनियादी कार्य में भी असमर्थ रहा है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष साबा कोरोसी ने ये बयान दिया है। साबा कोरोसी का UNGA अध्यक्ष बनने के बाद किसी भी देश का पहला द्विपक्षीय आधिकारिक दौरा हाल ही में हुआ है। कोरोसी विदेश मंत्री SJaiShankar के निमंत्रण पर भारत के तीन दिवसीय आधिकारिक दौरे पर आ रहे हैं। कोरोसी हंगरी देश के पूर्व राजनयिक, वर्तमान में सतहत्तरवीं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष भी हैं। कोरोसी UNSC में सुधार की वकालत करते रहे हैं। इन्होंने ये भी बताया है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार वर्तमान की वैश्विक परिस्थितियों में प्रासंगिक बने रहने के लिए ज़रूरी है। इन्होंने भारत को UNSC में स्थायी सदस्यता पाने का असली हकदार बताया है। वर्तमान में UNSC में पांच स्थायी सदस्य चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका हैं। केवल स्थायी सदस्यों के पास ही वीटो शक्ति भी है। वीटो UNSC में किसी भी आधिकारिक कार्रवाई को एकतरफा रूप से रोकने की कानूनी शक्ति होती है। 1945 के संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के अनुच्छेद 27 के मुताबिक UNSC के प्रत्येक स्थायी सदस्य के पास एक वीटो वोट होता है। 24 अक्टूबर 1945 को अपने गठन के बाद अब तक केवल एक बार ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की संरचना में बदलाव किया गया है। उन्नीस में महासभा ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की कुल सदस्य संख्या को 11 से बढ़ाकर 15 कर दिया था।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।